आज के इस वीडियो के अंदर मैं 2009 की सबसे best science fiction movies को कवर करूंगा। इससे पहले मैंने 2010 से लेकर 2022 तक की सबसे best science fiction movies को कवर किया है। तो अगर अभी तक आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। और इस वीडियो के अंदर हम टोटल 19 मूवीज़ को कवर करेंगे जो most of the movies Hindi में ही अवेलेबल हैं। इसीलिए अगर आप कुछ भी मिस नहीं करना चाहते तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। हमारी फर्स्ट मूवी है अवतार। इस मूवी के अंदर आपको कहानी देखने को मिलती है एक पेंडोरा मून की, यानी कि ये एक उपग्रह होता है एक बहुत बड़े प्लानट का जिसके ऊपर जीवन होता है, जहां पर इंसान इंसानी सभ्यता बसाने के लिए बिल्कुल भी नहीं गए होते। यहाँ पे ये लोग आए होते हैं ताकि यहाँ से एक बहुत बेशकीमती चीज़ ये लोग ले जा सकें जिसकी कीमत पृथ्वी पे बहुत ज़्यादा है। पर इंसानों के बीच में और उस बेशकीमती चीज़ के बीच में रुकावट सिर्फ यहाँ के मूल निवासी हैं। जिसके बाद आगे क्या होता है वही आपको इस मूवी के अंदर देखना। और अगर आप चाहें तो इस मूवी को थिएटर्स के अंदर भी देख सकते हैं, क्योंकि इसी साल यानी कि 23 सितंबर 2022 को ये मूवी थिएटर्स में रिलीज हो रही है अवतार 2 मूवी के रिलीज होने से पहले। और इस मूवी को इन्हेंस करके रिलीज किया जा रहा है, मतलब पहले से ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में इस मूवी को रिलीज किया जा रहा है थिएटर्स के अंदर। तो आप चाहें तो आप इस मूवी को देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स मिले 7.8 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी नेक्स्ट मूवी है स्टार ट्रैक। इस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है हमारे हीरो की, जिसको पता लगता है एक बहुत बड़े स्पेसशिप के बारे में जो कि ब्लैक होल की मदद से आया है, और वो भी फ्यूचर से, यानी कि भविष्य से वो स्पेसशिप आया है अभी के समय में, ताकि यहाँ पे वो हमारे हीरो के प्लानट को ख़त्म कर सके, फेडरेशन वन के प्लानट को ख़त्म कर सके और इन लोगों को भी मार सके। ऐसे में हमारा हीरो किस तरह अपने प्लानट को, अपने लोगों को और अपने आप को बचाता है, वही आपको इस मूवी के अंदर देखना। आप इस मूवी को हिंदी लैंग्वेज में प्राइम वीडियोस पर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स मिले 7.9 आउट ऑफ 10 IMDb पर। आप सोच के देखिए कि 50 से 100 साल पहले गाड़े गए एक टाइम कैप्सूल के अंदर आपको एक कागज मिलता है, एक पेपर मिलता है जिसके ऊपर बहुत सारी डेट्स लिखी होती हैं। पहले तो आप उसे इग्नोर करते हैं, लेकिन आप जिज्ञासा बस उसके अंदर जो डेट्स लिखी हैं उनके बारे में सर्च करना, जानना शुरू करते हैं और आपको पता लगता है कि इसके अंदर जितनी भी डेट्स लिखी हैं उन पर कोई ना कोई बड़ी घटना हुई है, यानी कि लोग मरे हैं, कोई बहुत बड़ा विनाश हुआ है। और इसके अंदर फ्यूचर की डेट्स भी हैं, मतलब कि भविष्य में आने वाली तबाहियों की जानकारी भी इसके अंदर है, डेट्स लिखी हुई है और साथ ही साथ समय भी लिखा हुआ है। तो आपका रिएक्शन कैसा होगा? वैसा ही रिएक्शन इस समय कुछ हमारी मूवी के हीरो का है, जो कि एमआईटी का प्रोफेसर है, जिसे वो कागज़ मिला और जिसके अंदर फ्यूचर में होने वाली तबाहियों की डेट्स तक लिखी हुई हैं। तो आखिर इस कागज़ के पीछे की मिस्ट्री क्या है वो आप इस मूवी के अंदर देखिए, जिसका नाम है नोइंग। ये मूवी 2009 में आई है। ये एक मिस्ट्री science fiction मूवी है। इस मूवी को रेटिंग्स में 6.2 आउट ऑफ 10 IMDb पर और ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है। हमारी next movie FAQs about time travel, यानी कि frequently asked question about time travel. ये मूवी 2009 में आई थी। ये कॉमेडी science fiction मूवी है, जिस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है तीन दोस्तों की, जो लोग एक बार के अंदर गए होते हैं, वहाँ पे आराम से एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं, लेकिन जब ये लोग टॉयलेट के अंदर जाते हैं तो ये सब लोग टाइम ट्रैवल करना शुरू कर देते हैं वहाँ के टॉयलेट की मदद से। तो आखिर इसके पीछे की मिस्ट्री क्या है और ये लोग कहाँ कहाँ जाते हैं टाइम ट्रैवल करके, वो सब कुछ आप इस मूवी के अंदर देखिए। ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है। इस मूवी को रेटिंग्स में 7.0 आउट ऑफ़ टेन IMDb पर। हमारी नेक्स्ट मूवी है वॉचमैन, जो कि डीसीयू की एक सुपर हीरो मूवी है। इस मूवी के अंदर में कहानी देखने को मिलती है 1985 की, जहाँ पे सुपर हीरोज़ के ऊपर रेगुलेशंस लग गए थे। मतलब कि सुपर हीरोज़ काम नहीं कर सकते जैसे वो नॉर्मल किया करते थे। अगर उन्हें करना है तो उन्हें गवर्नमेंट से परमिशन लेनी होगी। इसके आगे मैं आपको कुछ भी नहीं बताऊंगा, आप इस मूवी को देखिए, मूवी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। जैक स्नाइडर की सबसे best मूवीज़ में से एक है, लेकिन फिर भी बहुत से लोग इस मूवी को क्रिटिसाइज़ करते हैं, वो इसलिए क्योंकि ये मूवी काफ़ी लंबी है और उसके साथ में शुरुआत के लगभग एक घंटे तक ये मूवी हमको बिल्कुल बेकार लगती है। इसको देख के कहीं से भी ये नहीं लगता कि इस मूवी के अंदर कुछ इंटरेस्टिंग हो सकता है। लेकिन अगर आप पेशेंस रख के इस मूवी को पूरा देखेंगे तो ये मूवी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप इस मूवी को हिंदी लैंग्वेज में प्राइम वीडियोज़ पर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स मिले seven point six out of ten IMDb पर। हमारी नेक्स्ट मूवी है नाइन। ये मूवी 2009 में आई और इसका नाम भी नाइन है और इस मूवी को रिलीज़ किया गया था नौ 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 को, यानी कि 9 सितंबर 2009 को। इस मूवी के अंदर में कहानी देखने को मिलती है एक ऐसी दुनिया की जहां पे इंसान हैं ही नहीं, क्योंकि इंसान मर चुके हैं। बहुत समय पहले इंसानों का और मशीनों का युद्ध हुआ था। इंसानों ने अपने फ़ायदे के लिए, वॉर के लिए बहुत बड़ी बड़ी मशीन्स बनाई थी, जिनके पास सोचने की शक्ति आ गई और उन्होंने इंसानों को पूरी पृथ्वी से ख़त्म कर दिया और ख़ुद भी ख़त्म हो गई। लेकिन कहानी दिखाई गई काफ़ी साल बाद जब एक बहुत छोटी सी डॉल के अंदर अचानक से जान आ जाती है और ये डॉल कोई नॉर्मल डॉल नहीं है, ये डॉल इंसानों के उद्धार की चाबी है। तो आखिर ऐसा कैसे पॉसिबल है, वो आप इस मूवी के अंदर देखिए। इस मूवी को आप हिंदी लैंग्वेज में प्राइम वीडियोस पर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स में seven out of ten IMDb पर। प्रीवियस मूवी की तरह ही हमारी इस मूवी के अंदर भी हमें कहानी देखने को मिलेगी इंसानों की, जो बहुत पावरफुल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बनाते हैं, रोबोट्स बनाते हैं ताकि ये इंसानों की मदद कर सकें। लेकिन होता इसका उल्टा है, ये सोचना शुरू कर देते हैं और ये लोग उल्टा इंसानों के ऊपर ही हमला करना शुरू कर देते हैं। लगभग पृथ्वी की सारी पॉपुलेशन मर चुकी है, कुछ ही इंसान बचे हैं जो इन लोगों से लड़ रहे हैं ताकि इन लोगों को पूरी तरीके से ख़त्म करके वो लोग पृथ्वी पर वापस इंसानों का राज स्थापित कर सकें। तो आगे क्या होता है वही आपको इस मूवी के अंदर देखना है। ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है। इसको रेटिंग्स मिले 6.5 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी नेक्स्ट मूवी है गेमर। ये एक science fiction थ्रिलर मूवी है। इस मूवी के अंदर में कहानी देखने को मिलती है एक ऐसे गेम की जिसके अंदर जितने भी प्लेयर्स होते हैं वो लोग रियल लोगों को सेलेक्ट कर सकते हैं। मतलब कि जैसे हम जी टी ए फाइव खेल रहे हैं तो हमें पता है कि उसके अंदर जो कैरेक्टर है वो तो खाली एक वर्चुअल कैरेक्टर है, लेकिन इस गेम के अंदर एक्चुअल ह्यूमन बींग्स होते हैं। जो लोग जेल के अंदर गए होते हैं उन्हें एक ऑप्शन दिया जाता है कि तुम लोग इस गेम का एक पार्ट बन जाओ और अगर तेरह सीजन्स तुम लोग बच गए तो उसके बाद तुम्हें आज़ाद कर दिया जाएगा। और उन्हीं सब कैदियों में से एक हमारा हीरो भी है जिसका कंट्रोल एक छोटे बच्चे के हाथ में है। वो जैसे चाहेगा वैसे ही हमारे हीरो को खेलना होगा। अब हमारा हीरो किस तरह तेरह सीजन्स को कंप्लीट करता है वही आपको इस मूवी के अंदर देखना। आप इस मूवी को हिंदी लैंग्वेज में प्राइम वीडियोज़ पर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स मिले five point आउट ऑफ़ टेन IMDb पर। हमारी नेक्स्ट मूवी है रेस टू विच माउंटेन जो मूवी 2009 में आई है, एक action science fiction adventure movie है, जिस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक लास वेगस के कैब ड्राइवर की, जो एक यूएफओ एक्सपर्ट की एक साइंटिस्ट की मदद करता है ताकि वो दो भाई बहनों की मदद कर सके उनके प्लानट पर वापस जाने में, क्योंकि ये दोनों भाई बहन एलियंस है और इनके पीछे सीआईए वाले पड़े हैं, साथ ही साथ एरिया 51 वाले भी पड़े हुए हैं। जिसके बाद आगे क्या होता है वही आपको इस मूवी के अंदर देखना है। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है, आप इस मूवी को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स मिले 5.7 आउट ऑफ़ 10 IMDb पर। हमारी नेक्स्ट मूवी है Transformers Revenge of the Fallen. ये मूवी 2009 में आई है, एक action science fiction adventure movie है, जिस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है डिसेप्टिकॉन्स की, जो लोग ऑटोबॉट्स रोबोट हैं, यानी कि इनकी बॉडी बायोलॉजिकल नहीं है, ये लोग मैकेनिकल एलियन से इनका शरीर पूरा का पूरा लोहे का बना हुआ है। ये लोग किसी भी व्हीकल को, चाहे वो प्लेन हो, कार हो, जहाज़ हो, कुछ भी हो, उसका रूप ले लेते हैं और ये लोग पृथ्वी पर आए हैं ताकि ये लोग पृथ्वी पर कब्जा कर सकें पिरामिड्स की मदद से। तो आखिर हमारा हीरो किस तरह इन्हें रोकता है वही आपको इस मूवी के अंदर देखना है। ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है, आप इसको प्राइम वीडियोस पर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स मिले 5.9 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी नेक्स्ट मूवी है द टाइम ट्रैवलर्स वाइफ. ये मूवी 2009 में आई है। ये comedy science fiction fantasy movie है, जिस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक लड़के की, जिसके पास बचपन से ये शक्ति होती है कि वो टाइम ट्रैवल कर सकता है बिना किसी मशीन के। उसके पास ये सुपर पावर्स होती हैं, लेकिन उसके पास इन सुपर पावर्स के ऊपर कोई भी कंट्रोल नहीं होता। उसको नहीं पता होता कि कब वो टाइम ट्रैवल कर जाएगा और कहाँ पर पहुँच जाएगा, जिसकी वजह से इसकी मैरिज लाइफ में दिक्कतें आना शुरू हो जाती हैं, क्योंकि इसे नहीं पता कब ये कहाँ टाइम ट्रैवल करके पहुँच जाए। तो आगे क्या होता है आप इस मूवी के अंदर देखिए। ये काफ़ी अच्छी science fiction मूवी है। इस मूवी को रेटिंग्स मिले 7.1 आउट ऑफ 10 IMDb पर। ये मूवी सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही अवेलेबल है। हमारी नेक्स्ट मूवी है डे ब्रेकर्स। ये एक science fiction horror action movie है, जिस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक बहुत अजीब वायरस की जो दुनिया के अंदर फैल जाता है, जिसकी वजह से सभी इंसान वैम्पायर्स के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं, जिसकी वजह से सबको अब खाना नहीं चाहिए, सभी लोगों को, सभी वैम्पायर्स को अब सिर्फ खून चाहिए और इंसान तो बचे ही नहीं है, तो अब ये लोग खून किसका पिए। और अगर इस समस्या को जल्द से जल्द सॉल्व नहीं किया गया तो सभी लोग मारे जाएंगे। ऐसे में आगे क्या होता है वो आप इस मूवी के अंदर देखिए। ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है। इसको रेटिंग्स मिले हैं 6.4 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी नेक्स्ट मूवी है एक्समैन ओरिजिन्स वुल्वरिन। ये एक action science fiction super hero movie है, जिस मूवी के अंदर हमें एक्समैन के वुल्वरिन नाम के सुपर हीरो की कहानी देखने को मिलती है कि आखिर वो कैसे जेम्स लोगन से वुल्वरिन बना। ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है। इसको रेटिंग्स मिले 6.5 आउट ऑफ 10 IMDb पर। और आप चाहें तो इस मूवी को आप हॉटस्टार पर इंग्लिश लैंग्वेज में देख सकते हैं, क्योंकि वहां पे हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल नहीं है। हमारी next movie Monsters versus Aliens. ये मूवी 2009 में आई है। ये एक animation action science fiction movie है, जिस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक लड़की की जिसकी शादी होने वाली होती है। इतने में वहाँ पे एक मीटरॉइड आकर उससे टकरा जाता है, जिसके बाद वो 49 फीट की एक बहुत बड़ी जाइंट मॉन्स्टर में कन्वर्ट हो जाती है, जिसे अब बचाना है अर्थ को एलियंस से, क्योंकि बहुत सारे एलियंस आ रहे हैं पृथ्वी को बर्बाद करने के लिए। ऐसे में आगे क्या होता है वो आप इस मूवी के अंदर देखिए। आप इस मूवी को हिंदी लैंग्वेज में नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स में है 6.4 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी नेक्स्ट मूवी है G I Joe's the rise of Cobra. ये एक एक्शन science fiction मूवी है, जिस मूवी के अंदर में कहानी देखने को मिलती है एक बहुत खतरनाक ऑर्गेनाइजेशन की, जिनके हाथ एक बहुत खतरनाक वेपन लग गया है। ये लोहे की किसी भी चीज़ को इंस्टेंटली खत्म कर सकता है, चाहे मिसाइल्स हो, टैंक हो, फाइटर प्लेन हो, कुछ भी हो, बस वो लोहे का या मेटल का होना चाहिए, वो इंस्टेंटली खत्म हो जाएगा। ऐसे में हमारे हीरोज किस तरह इन लोगों को रोकते हैं दुनिया को बर्बाद करने से, वो आप इस मूवी के अंदर देखिए। आप इस मूवी को प्राइम वीडियोस पर हिंदी लैंग्वेज में देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स में है 5.7 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी next movie Cloudy with a Chance of Meatballs. ये एक animation adventure comedy science fiction movie है, जिस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक लोकल साइंटिस्ट की, जो आए दिन कुछ ना कुछ इन्वेंट करने की कोशिश करता है इस आशा में कि वो एक बहुत कमाल की मशीन बना लेगा या एक बहुत कमाल की इन्वेंशन कर लेगा। और इन्हीं सब कोशिशों के बीच में वो एक ऐसी मशीन बना डालता है जिसकी वजह से आसमान से खाने की बारिश होने लगती है, मतलब मीट बॉल्स, पिज़्ज़ा, बर्गर, मतलब हर तरीके की खाने की चीज़ की बारिश होने लगती है, जो शुरुआत में तो काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन ये एक बहुत बड़ी समस्या अब इनके लिए बन चुकी है। जिसके बाद क्या होता है वो आप इस मूवी के अंदर देखिए। आप इस मूवी को हिंदी लैंग्वेज में नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स में 6.9 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी नेक्स्ट मूवी सरोगेट्स। ये मूवी 2009 में आई है। एक action science fiction thriller movie है। इस मूवी के अंदर में कहानी देखने को मिलती है एक ऐसे फ्यूचरिस्टिक दुनिया की जहां पे लोग घर पे ही रहते हैं, आपस में इंटरेक्ट नहीं करते और एक दूसरे से मिलने के लिए, अपना काम करने के लिए ये लोग सरोगेट्स का यूज़ करते हैं, मतलब कि अपनी जगह रोबोट्स को भेजते हैं। जिन सब में से एक हमारा हीरो भी है जो अब काफ़ी सालों बाद अपने सरोगेट को छोड़कर खुद जाता है काम पे, क्योंकि बहुत सारे सरोगेट्स का, रोबोट्स का मर्डर होना शुरू हो गया है। तो आखिर इन मर्डर्स के पीछे की सच्चाई क्या है वो आप इस मूवी के अंदर देखिए। ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है। इस मूवी को रेटिंग्स मिले 6.3 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी नेक्स्ट मूवी है एचलॉन कॉन्स्पिरेसी। ये एक action science fiction thriller movie है, जिस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक लड़के की, जिसे एक दिन गिफ्ट के तौर पे एक मोबाइल फ़ोन मिलता है, जिसके जरिए वो कुछ भी कर सकता है। ये कसिनो के अंदर जाके बहुत सारे पैसे जीतना शुरू कर देता है। ये किसी भी चीज़ को अनलॉक कर सकता है, कुछ भी कर सकता है उस फ़ोन की मदद से, जिसकी वजह से इसके पीछे CIA वाले पड़ गए हैं और उस कसिनो के बहुत सारे शार्प शूटर लग गए हैं ताकि इसको मार कर वो फ़ोन छीन सकें। जिसके बाद आगे क्या होता है वो आप इस मूवी के अंदर देखिए, और वो फ़ोन आखिर है किसका और किस तरह काम करता है वो भी आप इस मूवी के अंदर देखिए। ये मूवी इंग्लिश लैंग्वेज में अवेलेबल है। इस मूवी को रेटिंग्स में 5.7 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी लास्ट मूवी है पेंडोरम। ये मूवी 2009 में आई है। ये एक action horror mystery science fiction movie है, जिस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक बहुत बड़े स्पेसशिप की, जिसका नाम एलिजियम होता है, जिसके अंदर बहुत सारे लोगों को भर के भेजा गया होता है एक दूसरे प्लैनेट पे। ये यात्रा एक तीस साल की होती है, इसीलिए सभी लोगों को हाइपर स्लीप के अंदर डाल दिया गया होता है ताकि ये लोग सोते रहें और जब ये लोग प्लानट के पास पहुँचें तब ये लोग उठ जाएंगे और उस प्लानट पे एक नई कॉलोनी बसाएंगे, इंसानों को उस प्लानट पर बसाएंगे। लेकिन यात्रा के बीच में ही दो क्रू मेंबर्स उठ जाते हैं और वो लोग देखते हैं जब अपने आसपास तो उनको एक भी क्रू मेंबर स्पेसशिप पे नहीं दिखता। तो आखिर सब लोग कहाँ गए वो आप इस मूवी के अंदर देखिए। ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है, इसको रेटिंग्स मिले six point seven out of ten IMDb पर। सो गाइस आई होप आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।